अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी लेके आई हूँ Pimples और acne पे, ठीक है, जिसका आजकल तकरीबन सबके साथ इशू चल रहा है। तो मैं आप लोगों को गारंटी देती हूँ कि इस रेमेडी से आप लोगों के Pimples और acne वगैरह हो जाएगी टाटा बाय बाय। जैसा कि मैं आप लोगों को इस टाइम इस बात की गारंटी देती हूँ कि आप लोगों की चारों उंगलियाँ आप लोगों के मोबाइल के पीछे हैं, है ना। तो जी चले हम स्टार्ट करते हैं कि हमें इसके लिए क्या क्या चाहिए। सबसे पहले तो हमने ले लेना है एक खाली पैन, ठीक है, और ले लेने हैं साथ नीम, ठीक है। नीम के पत्ते हमने ले लेने हैं, फ्रेश नीम के पत्ते हमने लेने हैं तकरीबन 10 से 15। तो ये मैंने 10 से 15 नीम के पत्ते मैं ले रही हूँ। तो ये हमारा 7 दिन का चैलेंज है। इंशाल्लाह 7 दिन में आप लोगों की acne और Pimples गायब हो जाएंगे और आप लोगों का चेहरा ग्लो करने लग जाएगा। तो इसलिए अब घबराना नहीं, आजमाना है। तो ये मैंने ले लिए हैं पत्ते, तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ फ्रेश वाटर, ठीक है। आप देख सकते हैं मैंने कितना सा इसमें फ्रेश वाटर डाला है। तो अब मैं इसमें पानी डाल के इसको रख दूँगी चूल्हे के ऊपर। तो जी ये मैंने इसको चूल्हे पे रख दिया है। हमने तकरीबन इसको 10 मिनट पकाना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं आंच मैंने बिल्कुल ना कि ज़्यादा हल्की है ना ही ज़्यादा तेज़ है। तो हमने ऐसी ही आंच लेनी, ना ही ज़्यादा हल्की हो ना ही ज़्यादा तेज़ हो, बिल्कुल नॉर्मल आंच पे हमने इसको 10 मिनट पकाना है। अच्छा जी, तो जैसा कि ये पक चुका है और मैंने इसको ठंडा भी कर लिया है, ठीक है। ठंडा करने के बाद अब हमने इसके पानी अलग कर लेना है पत्तों से। तो यहाँ मैं सारा पानी अलग कर दिया है और हमारे पत्ते अलग हो गए हैं, पानी अलग हो गया है। तो अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि इतना सा ये वाटर बना है हमारा। तो अब हमने जितना ये पानी है हमने इसमें इतना ही रोज़ वाटर ऐड करना है, ठीक है। तो अब ये मैं इसमें रोज़ वाटर ऐड कर रही हूँ। ये डाल दिया मैंने रोज़ वाटर इसमें। तो अब मैं इसको बोतल में निकाल लूँगी, ठीक है। ये हमारा टोनर हो गया है तैयार। और ये टोनर हमने सुबह उठ के इसकी स्प्रे करनी है, पूरे फेस पे हमने इसकी स्प्रे कर लेनी है, ठीक है। स्प्रे करते हुए आंखें हमने बंद रखनी है क्योंकि नीम कड़वी होती है तो वो फिर आंखों में इरिटेशन होती है। तो अब चलते हैं हम अपने सेकंड स्टेप की तरफ। तो जी सेकंड स्टेप के लिए हमें फिर से चाहिए नीम के पत्ते, ठीक है। हमने नीम पैक बनाना है तो उसके लिए हमें फ्रेश नीम के पत्ते चाहिए। तो ये मैंने 10 से 15 नीम के पत्ते ले लिए हैं और अब इसके अंदर हमने डाल देना है एक चम्मच दही, ठीक है। फ्रेश दही हमने डाल देना है इसमें, एक चम्मच दही डाल दिया। अब हमने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये एक पेस्ट बन जाए। तो जी यहाँ हमारा नीम पैक जैसा कि बहुत अच्छा अच्छी इसकी पेस्ट बन चुकी है। तो अब हमने इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो उससे पहले हमने डालना है इसमें चावल, ठीक है। मैंने चावल का पाउडर लिया है, ठीक है। तो आप लोगों के पास अगर चावल का पाउडर नहीं भी है तो उसमें कोई इशू नहीं है, आप मैदा, ठीक है, वाइट मैदा डाल सकते हैं। तो यहाँ हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है।
थोड़ा सा मैं और डाल रही हूँ, इसकी हमने पतली सी अपने फेस पे लेयर लगानी है, ठीक है। तो ये अमल करने से हमारे पिंपल और हमारी acne टाटा बाय बाय हो जाएगी, क्योंकि हम जितना अपने पिंपल और acne को छेड़ते हैं वो उतने दिन ही लेती है ठीक होने में, ठीक है। अब जैसा कि हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया, तो यहाँ मैं आप लोगों को अपने हाथ पे अप्लाई करके दिखाती हूँ कि मैं हमने अपने फेस पे इसको कैसे अप्लाई करना है। तो हमने इस तरह एक बारीक सी इसकी लेयर बना लेनी है अपने फेस पे, और जब फिर ये खुश्क हो जाए तो इसको टोनर के साथ मसाज कर देनी है। जैसा कि ये खुश्क हो चुका है, अब हमने इसके ऊपर स्प्रे कर देनी है टोनर की। तो ये अमल आप लोगों ने मुसलसल सात दिन करना है और सात दिन के बाद रिज़ल्ट आप लोगों के सामने होगा, आपकी acne आपसे दूर भाग जाएगी। तो फिर स्प्रे करने के बाद हमने इसको हल्के हल्के हाथ से मसाज करनी है, बिल्कुल हल्के हाथ से हमने मसाज करनी है ताकि हमारे Pimples वगैरह छिड़े ना, क्योंकि Pimples जितनी ज़्यादा छिड़ते हैं वो उतने ही ढीठ बन जाते हैं। तो जब अब हम चलते हैं अपने तीसरे स्टेप की तरफ। इसके लिए हमें चाहिए होगा आलू का पानी, ठीक है। नीम पैक लगाने के बाद हमने मुंह धो लेना है, तो उसके बाद फिर हमने आलू का स्लाइस एक ले लेना है और उसका पानी निकाल के हमने करनी है उसकी फेस पे मसाज, ठीक है। तो पिंपल को नहीं हमने छेड़ना, पिंपल को हमने अकेले ज़िंदगी गुजारने देनी है। कब तक अकेला ज़िंदगी गुजार लेगा, वैसे सोचने की बात है, है ना। अच्छा जी, तो यहाँ मैंने आलू का पानी निकाल लिया है। तो ऐसे ही इसको हमने अपने फेस पे मसाज करके और बीस मिनट बाद हमने ठंडे पानी के साथ मुंह धो लेना है। और फिर रात को सोने से पहले हमने फिर से अपना नीम टोनर मुंह पे अप्लाई करके हम जो भी रात को नाइट क्रीम लगाते हैं वो लगा के हमने फिर सो जाना है। और मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। बहुत सी दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।